नमस्कार, भारतीय सेना के इन पांचों जवानों को हम कोटि कोटि नमन करते हैं जिनको आज पूरा देश श्रद्धांजलि दे रहा है, जिन्होंने गुरुवार को Jammu Kashmir के पुंछ की भिंबर गली में आतंकियों के साथ मुठभेड़ में अपनी जान का सर्वोच्च बलिदान दिया। आपको पता होगा कि गुरुवार की दोपहर तीन बजे जम्मू पुंछ रोड पर भिंबर गली इलाके में जब ये जवानों का ट्रक यहां से गुजर रहा था, रोड से गुजर रहा था, यहां पर घात लगाकर बैठे आतंकियों ने अचानक जवानों को ट्रक पर हमला किया, अंधाधुंध फायरिंग की, साथ ही ग्रेनेड फेंके, जिसके चलते जवानों को ट्रक में आग लगी और जवानों को इस ट्रक से बाहर निकलने का भी मौका नहीं मिला क्योंकि चारों तरफ से अंधाधुंध फायरिंग हो रही थी। आतंकी इस हमले को करके वहां से फरार हुए। जब तक कि दूसरे सुरक्षा बल के जवान यहां पर पहुंचते, आतंकी फरार हो चुके थे। इस हमले में घायल पांचों जवानों को अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन उनको नहीं बचाया जा सका। लेकिन हमला कैसे हुआ? अगर आप इस क्षेत्र को देखें तो यह दरअसल जब यह ट्रक भिंबर गली से संगियोट की ओर जा रहा था, जो कि पुंछ से करीब करीब 90 किलोमीटर पहले है, एक तरफ इस क्षेत्र में नौसेरा नाला है, दूसरी तरफ दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र है, ऊंचे पहाड़ हैं जो कि सघन जंगलों से घिरा हुआ है। यह इतना दुर्गम क्षेत्र है कि अगर यहां पर इन पत्थरों के पीछे, इन पहाड़ी क्षेत्र में आतंकी घात लगाकर बैठे भी हों तो उनको आसानी से देख पाना संभव नहीं है। और जब यह हमला हुआ उस वक्त बारिश हो रही थी, घनी बारिश हो रही थी, विजिबिलिटी बेहद कम थी, जिसका फायदा आतंकियों ने उठाया। जैसे ही यहां पर जवानों को ट्रक यहां पर पहुंचा, घात लगाकर बैठे आतंकियों ने हमला किया। यह बड़ा दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र है, यहां पर मूवमेंट करना उतना आसान नहीं है। लेकिन ये चूंकि रोड जो है ये एक स्ट्रेटेजिक रोड है, अक्सर यहां से सेना के ट्रकों का मूवमेंट होता है, तो आतंकियों को उन्होंने संभवतः रेकी की होगी और उन्होंने घात लगाकर बैठे और इस तरह बड़े इतने बड़े हमले को अंजाम दिया।
ये इलाका जो है, पहले तो मैं रोड के बारे में आपको बता दूं, ये रोड जम्मू से लेकर पुंछ तक जाता है और रास्ते में अखनूर, नौशेरा, राजौरी, भिंबर गली, कृष्ण घाटी से होते हुए पुंछ चला जाता है और पुंछ आखिरी टाउन है जहाँ तक ये पहुँच जाता है। इस पूरे रोड के ऊपर एक स्ट्रेटजिक रोड है ये और इस पे आर्मी का बहुत ज़्यादा मूवमेंट होता है, सिक्योरिटी फोर्स का, बीएसएफ हो, राष्ट्रीय राइफल्स हो, आर्मी यूनिट से काफ़ी सारे डिप्लॉयड हैं वहाँ पर और इस रोड का जो है एक्सटेंसिव इस्तेमाल होता है।
इस रोड के दाहिने में जब आप जम्मू से पुंछ जाते हैं और जिस इलाके में ये हादसा हुआ है उस इलाके में जो रोड का दाहिने वाला भाग है वो आम तौर पर उसमें वो एक खाई जैसी है और क्योंकि साथ में उसमें नौशहरा नाला बहता है और लेफ़्ट साइड में पहाड़ी इलाका है, जंगल का इलाका है, कहीं कहीं थोड़ा सा प्लेन है लेकिन नाइन्टी परसेंट जो है पहाड़ी इलाका है और थिक फॉरेस्ट से कवर किया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि कोई भी आतंकवादी आकर वहाँ पर छुप सकता है और छुप के एम्बुश करके वो ये कार्रवाई, ऐसी कार्रवाई कर सकता है।
अब इस हमले में एसओपीज में कहां चूक हुई है, इसकी जांच को लेकर एनआईए की टीम मौके पर पहुंची है। एनआईए की टीम के डीआईजी लेवल के अधिकारी, एक एसपी लेवल के अधिकारी इसकी जांच करेंगे। इसके अलावा इस पूरे क्षेत्र में, ये जो पूरा बटा दोरिया जंगल का क्षेत्र है, इसकी इसमें सर्च अभियान शुरू कर दिया गया है मौके के तुरंत बाद। और यहां पर आतंकी जहां भी छिपे हों उनके ढूंढ निकालने की जितनी जल्द से जल्द कोशिश की जाए, इसकी जो सर्च है वो इस वक्त चल रहा है, जिसमें Jammu Kashmir पुलिस की एसओजी, आर्मी और सीआरपीएफ के जवान इस वक्त मौके पर इन पूरे जंगलों की छानबीन कर रहे हैं। तमाम तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, ड्रोन का भी इस्तेमाल इस इस सर्च अभियान में किया जा रहा है। जाहिर है कहां चूक हुई इसकी जांच होनी जरूरी है, क्योंकि अभी एक बड़ा इवेंट Jammu Kashmir में होने वाला है। इसको लेकर आशंका जरूर थी कि Jammu Kashmir में आतंकी जी ट्वेंटी का जो इवेंट 24 मई को श्रीनगर में होने वाला है, उससे पहले ऐसे इवेंट को डिस्ट्रक्ट करने के लिए आतंकी जरूर कुछ ना कुछ हमला करेंगे। इसको लेकर 13 अप्रैल को एक बड़ी मीटिंग दिल्ली में नॉर्थ ब्लॉक में एमएचए की हुई थी, जिसमें तमाम सुरक्षा बलों के डायरेक्टर जनरल्स, जिसमें CRPF, army, Jammu Kashmir police और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, होम सेक्रेटरी, Jammu Kashmir के एलजी, तमाम जिम्मेदार लोग यहां पर इकट्ठा हुए थे। एक साथ मीटिंग हुई थी, करीब करीब छह घंटे मीटिंग एमएचए में चली थी, जिसमें यह फैसला लिया गया था कि 24 मई को जो इवेंट होने वाला है जी ट्वेंटी की प्रतिनिधियों का श्रीनगर में एक बड़ा इवेंट है, संभवतः Jammu Kashmir के इतिहास में इतना बड़ा इवेंट जिसमें एक साथ इतने ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि शामिल होंगे, उसमें सुरक्षा में कहीं भी चूक ना हो, इसको लेकर यह बैठक हुई थी। और जिस तरीके से खासतौर पर कश्मीर घाटी में सुरक्षा का अभियान सख्त कर रखा है, उससे संभवतः संभवतः आतंकी ने इस क्षेत्र को चुना जो कि सघन दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र है। बहरहाल इसकी जांच चल रही है और इस हमले के किसने किया इसको लेकर पीएएफएफ यानी पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट, जो कि एक आतंकी संगठन है, प्रोस्क्राइब्ड आतंकी संगठन है, इसने इस हमले की जिम्मेदारी ली है। सोशल मीडिया पर उन्होंने एक बयान जारी किया है। यह वही आतंकी संगठन है जिसको हाल ही में भारत सरकार ने यूएपीए के तहत इसको आतंकी संगठन घोषित किया था मार्च महीने में। हालांकि ये आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद का ही एक ऑफशूट संगठन है। 2019 में जैश ए मोहम्मद ने अपने आतंकी संगठन का नाम बदलकर ये पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट नाम रखा और ये ये जैश ए मोहम्मद के आतंकी इसी ऑर्गेनाइजेशन के नीचे Jammu Kashmir में सक्रिय हैं। इसके साथ तीन और भी आतंकी संगठन थे जैसे टीआरएफ, खालिस्तान टाइगर फोर्स और Jammu Kashmir गजनवी फोर्स। इन आतंकी संगठनों को भी यूएपीए के तहत आतंकी संगठन घोषित किया गया था। कुल चौवन आतंकी संगठन है जो कि यूएपीए के फर्स्ट शेड्यूल के तहत इनको आतंकी संगठन घोषित किया गया है। हाल ही में Jammu Kashmir पुलिस के डीजीपी ने एक बयान भी जारी कहा था करके कहा था कि ये 1990 के बाद पहली बार है कि जब आज Jammu Kashmir में आतंकियों के संगठन घटकर 50 के आसपास हो गई है। 2019 के बाद जिस तरीके से आतंकियों के सफाई का ऑल आउट ऑपरेशन शुरू हुआ है, उसमें लगातार धीरे धीरे करके आतंकियों की संख्या घटकर 50 के आसपास रही है, हो चुकी है। लिहाजा एक तरीके से एक तरफ तो लगातार आतंकी संगठन घटी है, लेकिन इसके बावजूद भी इस तरह के आतंकी संगठन, इस तरह के आतंकी हमले होते हैं तो निश्चित तौर पर जो उनके सफाई का ऑपरेशन है उसमें तेजी लाने की जरूरत है। और ये भी हमें लगता है कि निश्चित तौर पर भारत सरकार को ये पता होगा और जिस तरीके से 24 मई को ये इवेंट होने वाला है, ये अभी भी आशंका है कि आगे आने वाले दिनों में भी इस तरह के आतंकी हमले हो सकते हैं। लिहाजा इस सर्च अभियान को तेज करना होगा और जल्द जल्द से जल्द जो आतंकी सक्रिय हैं उनको न्यूट्रलाइज करना होगा। नमस्कार।